फोर्ड्स फीगो फीगो सिर्फ एक कार नहीं है ये एक नाम है एक ब्रांट है जिसे फोर्ड ने सन 2010 में सबसे पहले इंडियन मॉर्केट में लॉंच किया था 2010 में लॉंच होने के बाद से ही इस कार को बहुत से लोगों ने पसंद किया और इस कार ने बहुत ही जल्दी तीन लाख कारों का अंकड़ा पार कर लिया था अब 2019 में फोर्ड ने अपनी इस फेवरेट हैच बैक की तीसरी जनरेशन को लॉंच किया है ये फोर्ड फीगो तीन वेरियंट में लॉंच की गई है पहला एंबियंटे, दूसरा टाइटेनियम और टॉप नोच वेरियंट टाइटेनियम ब्लू आज हम बात करेंगे कि इन तीन वेरियंट में से कौन सा वेरियंट बेस्ट वेल्यू फोर मनी है तो दोस्तो जानकारी के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल लेटल गया दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुंचते रहें तो दोस्तो सबसे पहले बात करेंगे ब्यांते की कि इस वेरियंट में आपको फ़र्ट द्वारा क्या-क्या मिलेगा तो दोस्तों इस वेरियंट में आपको मिलता है ब्लाक मेश ग्रिल ब्लाक डर हैंडल्स बाणी अ कले फृंट अर रियर Conse Chief R leuke acres लेल्प क्या इसके बाद बात करेंगे दूसरे टाइटीनियम वेरियंट की और देखेंगे इस वेरियंट में आपको क्या-क्या मिलता है जो की एम्बियंटे से ऊपर है इसमें आपको मिलता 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 है इसमें आपको मि और steering mounted audio controls full touch infotainment system with GPS इसमें Apple CarPlay और Android Auto नहीं मिलेगा इसके अलाबाए adjustable headrest on the rear seat, height adjustable driver's seat, chrome tip on the handbrake lever push button start and stop auto climate control and boot lamp जैसे features इसमें आपको मिलेंगे यह भी तक हमना बात की थी 1.2 liter petrol engine के इसके अलावा 1.5 liter petrol trim भी आपको एक मिलता है जिसके अंदर titanium में आपको electronic stability program traction control system और hill launch assist जैसे features भी आपको titanium variant के अंदर मिलते हैं Figo का तीसरा variant titanium blue है titanium blue Ford दोरा Figo में देगे top notch variant है इसके उपर कोई variant नहीं है मतलब जो कोई भी balance whistles Ford Figo में देना चाहता था वो इस variant में आपको मिल रहा है तो दोस्तों आप देखेंगे कि titanium के उपर titanium blue में क्या मिलता है इसमें आपको मिलेगा premium blue interior theme, side curtain, safety airbags 15 inch fully blackened alloy wheels blackened grill with blackened out outer rear view mirrors leather wrapped steering wheel dual tone roof, blue highlights और for fog lamp surrounds इसके अलाबा rain sensing wipers automatic head lamps जैसे features आपको titanium blue में मिल जाएंगे तो दोस्तों आप देखते हैं कि इन तीन variant में से कौन सा variant हमारे काम का है बात करें इनके prices की तो पहला model ambient ते 5,15,000 रुपे में आपको मिलेगा दूसरा titanium 6,49,000 रुपे में आपको पढ़ता है अब अगर इनका price difference देखा जाए तो Ambiente और Titanium के बीच में 1,24,000 रुपे का फर्क है लेकिन Ambiente से Titanium में बहुत ज़्यादा features दिये गए हैं इसके अलाबा अगर दूसरा देखा जाए तो Titanium से Titanium blue में जो difference है ये मतर 5,000 रुपे का है लेकिन इसमें कुछ खास फर्क नहीं है इसमें सिर्फ आपको airbags ही जो है वो extra मिलते हैं तो दोस्तों कुल मिला के अगर safety आपकी priority है तो आपको Titanium blue के साथ जाना चाहिए और अगर आप दो airbags से संतुष्ट हैं तो Titanium जो variant है वो पुरी तरह से balance whistle से आपको क्या लगता है कि कौन सा जो variant है वो value for money है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जुड़े रहें आपके अपने चैनल लिटल ग्यान के साथ धन्यवाद